आज मैं बनाऊँगी तंदूरी नान, बिल्कुल तवे पे bina tandur k, बहुत ही टेस्टी। का आटा ले लिया है और उसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल दिया। अब इसमें मोइन के लिए डालेंगे घी, उसके बाद डालेंगे इसमें दही, थोड़ी सी एक चम्मच चीनी डाल देंगे। और अगर आप चाहो तो इसमें मैदा भी ऐड कर सकते हो। ये एक चम्मच नमक में थोड़ा सा पानी डाल के रख देंगे। ये हमें बाद में काम आएगा जब हम नान बनाएँगे। तो चलो करते हैं आटे की तैयारी। आटे को पहले ऐसे ही मिक्स करेंगे, यानी कि दही और घी डाला हुआ है तो देखेंगे भी कितना गीला होता है, इसमें पानी की ज़रूरत है या नहीं है। तो अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको मैश करेंगे। एक साथ में ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि फिर ये गीला हो जाएगा, तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको गूंद लेंगे। जैसे रोटी का आटा होता है उससे थोड़ा सा टाइट आटा लगाना है। आटा अपना जितना अच्छा होगा उतना ही अच्छा नान बनेगा। तो इसको अच्छे से मथ लेना है। इस एक वीडियो में मैं आपको तीन तरीके के नान बताऊंगी, आपको जो पसंद हो आप वैसे बना सकते हो। तो बहुत अच्छे से आटे को मैंने लगा लिया है। फिर इसको 10 मिनट या आप, आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप आधा घंटे के लिए रख सकते हो रेस्ट के लिए। इससे अपना आटा और भी तैयार हो जाएगा। जितना अच्छा तैयार होगा आटा उतना अच्छा नान बनेगा। तो मैंने ये रख दिया है आधा घंटे के लिए। इसके ऊपर मैंने ढक्कन लगा दिया है और आधा घंटे के बाद हम इसका नान बनाएंगे। आटे को रखे हुए आधा घंटा हो गया है। अब देखते हैं आटा अपना अच्छे से तैयार हो गया है। इसको थोड़ा और मथ लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे, अच्छे से आटे को और गूंद लेंगे। गूंदने के बाद चलो अपना आटा हो गया है रेडी और बनाते हैं नान। नॉर्मल जो रोटी बनाते हैं उतना पेड़ा लेना है और इसको गोल नहीं बनाना रोटी की शेप में, इसको एग के शेप में बनाना है। फिर इस पे धनिया के पत्ते लगा देंगे एक साइड में, दूसरी साइड में नमक का पानी लगा के तवे पे रख देंगे। जिस साइड में नमक का पानी लगाना है उसी साइड से तवे पे रखना है। तवा अपना गरम है और ये रख दिया है नान। अब थोड़ी देर में ऐसे देख लेंगे भी हाँ एक साइड से पक गया है तो दूसरी साइड में तवा उठाएंगे और ऐसे पका लेंगे। ध्यान से पकाना है, कहीं जल ना जाए, ध्यान रखना। बस इधर उधर तवे को हिला के ऐसे पका लेना है। तो नान अपना बन के तैयार है, बहुत ही टेस्टी। और अब इस पे लगा देंगे देसी घी। आपको दूसरे तरीके का नान बताती हूँ, तो सेम प्रोसेस रहेगी सेकने की। तो और ऐसे लेते हैं एक वही पेड़ा और एग की शेप में फिर बना लेंगे। उस पर आप लहसुन कद्दूकस करके भी डाल सकते हो अगर आपको पसंद हो, नहीं तो फिर थोड़ी सी कलौंजी और धनिए के पत्ते डाल के और थोड़ा सा हल्का सा बेल के और आप तवे पे दूसरी साइड में नमक लगा के नमक का पानी और सेक लें। ये भी अच्छा लगता है खाने में।